Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूं, देखिए बात करने वाले हैं Momentum Box की, जिसकी हम रेगुलर बेसिस पे बात करते रहते हैं। अब आप कहोगे यार ये Momentum Box क्या है, बहुत ध्यान से देखना और समझने की कोशिश करना Momentum Box को। Long Term Investment के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। और Long Term Investment ये नहीं है कि भाई लंबी अवधि, लॉन्ग टर्म मतलब मार्केट में लंबे टाइम तक बने रहना है, तो आपकी मर्जी, आप उसको छोटे टाइम फ्रेम पे करो या बड़े टाइम फ्रेम पे, बस आर्किटेक्चर को समझो, बेस को समझो, फाउंडेशन को समझना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसी फाउंडेशन के लिए आपके लिए हम प्राइस एक्शन की पूरी सीरीज लेके आए हैं, आप ज्वाइन कर सकते हो प्राइस एक्शन को। और फिलहाल समझते हैं Momentum Box को। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप, Join Button पे क्लिक करके। एक नहीं बल्कि अनेक स्टॉक्स के साथ देखेंगे Momentum Box. पॉन्डी ऑक्साइड, आप देख रहे होंगे यार ये पॉन्डी ऑक्साइड कहां था, 500 पे, आज पहुंच गया 1200 पे। क्या हम इसको सही समय पे इस करेक्शन को समझ पाते? तो आपके लिए बेसिक देखिए, जब हम Momentum Box समझते हैं तो हमारा जो बेस होता है वो बड़ा टाइम फ्रेम होता है। बड़े टाइम फ्रेम को आधार पे रख के हम चलते हैं और बड़े टाइम फ्रेम की करेक्शंस को समझते हैं। और यहाँ पे इन एरियाज पे बहुत जल्दी जब हम देखते हैं कि हाँ ये बड़े टाइम फ्रेम की तो करेक्शन है, लेकिन इस करेक्शन की वजह से छोटे टाइम फ्रेम जो है वो मोमेंटम लूज कर गया, तो हम इंतजार करते हैं मोमेंटम के गेन का। तो मोमेंटम का गेन कैसे, अब मंथली है तो हम किस पे देखते हैं, डेली टाइम फ्रेम पे। मोमेंटम गेन कैसे होता है आपको पता है। इसको क्या कहते हैं, Momentum Box. जब आरएसआई हमारा सुपर मोमेंटम एरिया में पहुंच जाए, जब एमएसीडी हमारा सेंटर लाइन से नीचे गया था, मोमेंटम लूज हुआ था, इससे ऊपर आ जाए और प्राइस भी एक बहुत ही बेहतरीन कंसोलिडेशन दिखा रहा होता है। समझ गए पार्ट Momentum Box. ये तो एक स्टॉक है पॉन्डी ऑक्साइड। और उसके बाद देखिए ये Momentum Box जो बना था जुलाई एंड में बना था, और अभी एक से मैं कहूंगा एक सवा महीने के अंदर ही देखिए ये 600 का लेवल है। अगर आपने 600 मैं कहूंगा 650 में भी एंट्री लिया तब भी देखिए कितना परसेंट गेन दिया है इस Momentum Box ने। और इसी तरीके का इंपॉर्टेंट लेवल आप देखिए ऑलमोस्ट मैं कहूंगा डबल हो गया, और रिस्क देखोगे तो ना के बराबर। अब इतनी बड़ी पोजीशन के साथ देखिए कितना कम ये रिस्क है, देखोगे ये आपने देखा Momentum Box का बेस। अब चलते हैं ये स्टॉक देखिए, ये आज ही रैली किया है, ये आज ही रैली किया, कहानी वही है, कहानी वही है। अगर आप इसको समझोगे तो कहानी क्या है, बड़े टाइम फ्रेम की करेक्शन को हम समझ रहे हैं इस ऑल्ट पे। हम ये नहीं कि भाई बिल्कुल बॉटम पे बाइंग के लिए, लेकिन जब मोमेंटम वापस आ रहा है वहां पे देख रहे हैं मोमेंटम कब वापस आया है। अगर आप देखोगे बॉक्स को तो बॉक्स का फॉर्मेशन देखिए, आपको यार वाह, ये बॉक्स का फॉर्मेशन इस प्राइस पर अगर आप ले रहे हो कहीं पे, मैं मान के चल रहा हूँ कि अपने 340 पे बाइंग ली with stop loss of this deep. अब आप देखिए कहाँ गया, 421 पे पहुंच गया। भाई यही तो Momentum Box है, कोई नई कहानी नहीं है। आप एमएसीडी देख रहे हो, आप आरएसआई देख रहे हो, आप प्राइस को देख रहे हो, बड़े टाइम फ्रेम का हेल्प ले रहे हो कि भाई वहां क्या हो रहा है। चलिए रेवती जी को देखते हैं। देखिए करेक्शन रिजोल्यूशन, मोमेंटम कहां पे आया ये देख सकते हो आप। मोमेंटम आया धीरे धीरे 200 एसएमए से ऊपर, 200 एसएमए का बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, ये देखिए जरा। तो मोमेंटम आया और रैली आप देख रहे हो। ये तीसरा स्टॉक है। अब चौथे हैं देखिए एस्ट्राजेनेका। अभी कुछ टाइम पहले हमने काफी डिटेल में इसके ऊपर वीडियो क्रिएट किया था। ये देखिए इसी कंसोलिडेशन को देखते हुए समझते हुए, और आज का वॉल्यूम देखिए, अब आपको यार वाह इतनी जल्दी कैसे, पूरी बड़ी करेक्शन को हम यहाँ पे समझने की कोशिश कर रहे हैं। बस जैसे ये रडार में आया ये 3000 की रेंज में, और आज कहां पहुंच गया 3300 की रेंज में। एस्ट्राजेनेका फार्मा कैसे मोमेंटम देखिए, बिल्कुल इस मोमेंटम जोन में आया था, बॉक्स बना, कंसोलिडेट किया और रैली आपको देखने को मिली। यही नहीं, मैं अभी आपको इंट्राडे का चार्ट दिखाता हूं। अभी हमने यहाँ पे ये जो यूज किया है क्रूड ऑयल को, अब देखिए मोमेंटम देखना, अब आप मोमेंटम को समझने की कोशिश करना। बहुत ही क्रूड ऑयल का भी रिसेंट ट्रेड का चार्ट है, इसको समझिए। ये बहुत ही, ये बहुत ही छोटा टाइम फ्रेम देखिए, आवरली का करेक्शन है, एक मिनट के हिसाब से देखिए क्या सिचुएशन, मोमेंटम आया आवरली 15 मिनट के हिसाब से जो सिचुएशन बनी, देखिए अमेजिंग है कि नहीं है, वही कहानी है। तो मोमेंटम को अगर आप समझ गए तो लंबी अवधि तक आप आराम से मार्केट में रह सकते हो। ऐसा नहीं कि भाई लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट, लंबी अवधि तक रह सकते हो। आपको चाहे निफ्टी हो, चाहे बैंक निफ्टी हो, क्रूड ऑयल हो, सोना हो, चांदी हो, तांबा हो, पीतल हो, जो आपके सामने ये देखने को मिल रहा है, आपको अगर हाँ फॉरेक्स मार्केट हो तो ये आप करेंसी मार्केट देखोगे, जब देखोगे ये भी ये मोमेंटम जो है वो हर जगह है। बस आपको जो बेस को समझना है वो इंपॉर्टेंट है। अब आप सोचिए पौंडी ऑक्साइड एक महीने में जब आपके पैसे को डबल कर सकता है, लेकिन मैं आपको यही नहीं कहूंगा कि आपको डबल के पीछे भागना है। इस डबल के दौरान अगर आपने थोड़ा बहुत भी अगर इसी लेवल को ही ले लिया, मान लो आपने 600 से 900 के लेवल तक ले लिया, 50% ही ले लिया, बहुत है, डबल के पीछे में नहीं भागना है। आपका एरिया जो है वो पूरा हो गया, आपका टारगेट 931 का ऑल टाइम हाई का ये था, आपने कहा भाई मेरा तो टारगेट पूरा है, अब यहाँ पे अगली रैली के लिए पुल बैक देखेंगे। समझ रहे हो इस पार्ट को, बहुत ध्यान से समझना इस चीज को। बार बार हम बात करते हैं कि भाई इनिशियल टारगेट जो होता है वो ऑल टाइम हाई का जो चल रहा है वो है। आपने कहा भाई मेरा टारगेट जो है वो पूरा है, अगर ब्रेकआउट वॉल्यूम के साथ आएगा तो फिर हम कंसोलिडेशन देखेंगे, करेक्शन देखेंगे। आप देखिए अब क्या है, ये नई तैयारी, देख रहे हो इस पार्ट को, अमेजिंग है कि नहीं है। तो प्राइस एक्शन के कॉन्सेप्ट्स जो है आपको मैं कहूंगा मोमेंटम की तरफ जाना। देखिए momentum directly proportional to high probability, momentum है तो प्रोबेबिलिटी के चांसेस हाई होने के बढ़िया है, प्रोबेबिलिटी अच्छी है तो सक्सेस के चांसेस अच्छे हैं और आपका रिस्क भी कम है। तो समझो, तो मोमेंटम मोमेंटम जो है, और आपको अब हमने सीधे सीधे Momentum Box के बारे में बता दिया, Momentum Box के बारे में, लेकिन प्राइस एक्शन का बेस इसको समझना बहुत जरूरी है। जैसे मैंने अभी आपको क्रूड का एग्जांपल दिया, मैंने आपको ये अलग अलग स्टॉक्स पॉन्डी ऑक्साइड का एग्जांपल दिया, ये देखिए, और इनोप्रो का एग्जांपल आपको सामने दिया, रेवती इक्विपमेंट्स का आपको एग्जांपल सामने दिया, एस्ट्राजेनेका फार्मा का एग्जांपल आपको सामने दिया, और बहुत सारे वीडियोज हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लेके आते हैं। लेकिन ये एक नई सीरीज स्टार्ट कर रखी है और आपको मैं होमवर्क जरूर देता हूं, और होमवर्क के लिए आपको कहा जाता है कि यहाँ पे उन स्टॉक्स को देखिए, डेली उन 10 स्टॉक्स को देखिए जो 10 से 20% तक रैली किए हुए हैं, उनमें से 10 को देखिए, 20 को देखिए, 40 को देखिए, 50 को देखिए, उनमें से आप देखोगे बहुत जगह पे ये मोमेंटम वाले जो कंसोलिडेशन दिखाते हैं हाई मोमेंटम एरिया में, स्ट्रांग मोमेंटम एरिया में, ये स्टॉक आपको मिलेंगे। आप कहेंगे अरे वाह, ये स्टॉक तो इस कंसोलिडेशन टाइम पे कितनी सही टाइम पे हमने इसको पकड़ लिया था। तो ये, ये छोटी छोटी चीजें जरूर है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं लर्निंग पर्सपेक्टिव से। देखिए मार्केट में मैं आपको हमेशा कहता हूं कि चाहे आप 1 रुपया इन्वेस्ट करो या 100 रुपया, या आप 1 लाख करो या 1 करोड़, या फिर आप करो 100 करोड़, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन लर्निंग को प्रायोरिटी में रखें। Risk management as usual is the key. Learning को हमेशा प्रायोरिटी में रखें, अर्निंग सेकेंडरी। लर्निंग होगी तो आप डेफिनेटली उस प्लान के तहत जाओगे कि अगर सिचुएशन गड़बड़ा गई तो आप क्या करोगे। बस यही इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर प्लान फेल हो गया तो क्या करना है, this is really really important thing to understand. और स्टॉक मार्केट में ये बेस है, इसी को कहा जाता है रिस्क मैनेजमेंट। बार बार आपको मिटिगेशन, कंटिजेंसी के बारे में बात करते हैं, बार बार रिस्क मैनेजमेंट के बारे में बात करते हैं, बार बार हाई प्रोबेबिलिटी हाई मोमेंटम के बारे में बात करते हैं। सब चीजों को रिलेट करोगे तो बनता है आपका momentum box. High momentum, high probability and low risk का एरिया। वाइंड अप करता हूं वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और होमवर्क जो दिया है उसको जरूर करें। And thank you, thank you for watching the video.